नमस्कार दोस्तों, Raju SIR के नाम से इस यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। AIIMS Delhi nursing officer exam MCQ के वीडियो की इस कड़ी के अंदर एक और नया एमसीक्यू वीडियो लेके मैं आया हूँ। लास्ट वीडियो के अंदर हमने पढ़ा था सिरोसिस के बारे में और हमने पढ़ा सिरोसिस के अर्ली क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन। इसके अलावा हमने वहाँ पे डाययूरेटिक का इफेक्ट भी देखा, हमने एल्ब्यूमिन के बारे में पढ़ा और इसके अलावा हमने एल्ब्यूमिन की कमी से होने वाला एसाइटिस और एसाइटिस का ट्रीटमेंट भी हमने पढ़ा था। सिरोसिस ऑफ लीवर में और कुछ टॉपिक्स यहाँ पे बचते हैं, तो वीडियो की इस कड़ी के अंदर दोबारा हम सिरोसिस ऑफ लीवर के कुछ और एमसीक्यूज यहाँ पे देखेंगे, जिसमें दो इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है। एक तो जो है अमोनिया के बारे में और हेपेटिक एनकेफेलोपैथी के बारे में हम यहाँ पे पढ़ेंगे, और दूसरा हम सेंगस्टेकन ब्लैकमोरे ट्यूब जो काम में ली जाती है और नियोमाइसिन एक ड्रग है जिसका यूज किस तरीके से करते हैं, ये सारे के सारे कॉम्पिटेटिव एग्जाम में कई बार रिपीटेड क्वेश्चन पूछे हुए हैं, तो इनके बारे में आज हम यहाँ पे पढ़ने जा रहे हैं। The first question, a client with cirrhosis vomits red blood. Cirrhosis of liver का मरीज है और उसको रेड ब्लड का वोमिटिंग हो रहा है। रेड ब्लड वोमिटिंग जो होता है उसको हिमेटेमेसिस के नाम से जाना जाता है, red blood vomiting. And physician suspect कर रहा है कि ब्लीडिंग जो है वो इसोफेजियल वेरिसेज के द्वारा हो रही है। The physician decide to insert a Sengstaken Blakemore tube जो है उसको डालने का वहां से डिसाइड हुआ है। The nurse should explain to the client that the tube act by Sengstaken Blakemore tube जो है वो किस तरीके से काम करती है। तो मरीज सिरोसिस ऑफ लीवर का है, उसको हिमेटेमेसिस हो रहा है और इसोफेजियल वेरिसेज हमने सस्पेक्ट किया है और हमने डिसाइड किया कि उसको सेंगस्टेकन ब्लैकमोरे ट्यूब लगना चाहिए। तो किस तरीके से इस ट्यूब को जो है, ये ट्यूब किस तरीके से एक्ट करती है, ये क्वेश्चन में पूछा गया है। पहला ऑप्शन बोल रहा है कि ट्यूब जो है वो एक लार्ज डायामीटर जो है provide a large diameter for effective gastric lavage. Gastric lavage के लिए बड़े डायामीटर की ये ट्यूब होती है, Sengstaken Blakemore tube. Gastric lavage का मतलब होता है स्टोमक को एम्प्टी करने के पॉइंट ऑफ व्यू में काम में लेते हैं। दूसरा है it apply direct pressure to the gastric bleeding site. Gastric bleeding site के ऊपर डायरेक्ट प्रेशर अप्लाई करता है। तीसरा है block blood flow to the stomach and oesophagus. Stomach और इसोफेगस में ब्लड के फ्लो को ब्लॉक करने के लिए काम में ली जाती है। और लास्ट है it apply direct pressure to the oesophagus. Oesophagus के ऊपर डायरेक्ट प्रेशर अप्लाई करता है। What is the correct one? There is four option, कौन सा करेक्ट होना चाहिए? सेंगस्टेकन ब्लैकमोरे ट्यूब। देखिएगा, बिल्कुल कई लोगों के आंसर यहाँ पे डी है जो कि बिल्कुल करेक्ट आंसर है। Apply direct pressure on the oesophagus, ये एकदम करेक्ट आंसर है, डी यहाँ पे करेक्ट रहेगा। Sengstaken Blakemore tube oesophageal varices मरीज को हो रखा है, तो इसोफेजियल वेरिसेज का मतलब है जो इसोफेगस के वेरिसेज वाली साइट है उसके ऊपर डायरेक्ट प्रेशर अप्लाई करेंगे तभी ब्लीडिंग होना बंद होएगा। तो ये इसोफेगस पे एकमात्र ऑप्शन है जो डायरेक्ट प्रेशर अप्लाई कर रहा है। एक बोल रहा है गैस्ट्रिक लावाज के लिए काम में लेते हैं, तो ये लावाज वाला पर्पज नहीं है इस ट्यूब का। दूसरा बोला है डायरेक्ट प्रेशर अप्लाई करते हैं गैस्ट्रिक ब्लीडिंग से, तो ब्लीडिंग जो है वो इसोफेगस से हो रही है, गैस्ट्रिक नहीं हो रही है, इसलिए ये ऑप्शन भी यहाँ पे गलत है।
और एक ऑप्शन बोल रहा है कि ये ब्लड फ्लो को ब्लॉक करती है, तो ये सेंगस्टेकन ब्लैकमोरे ट्यूब का काम नहीं है। सेंगस्टेकन ब्लैकमोरे ट्यूब जो है वो थ्री लेमन वा, ले, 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 ल्यूमन वाला ट्यूब होता है, थ्री ल्यूमन, तीन इसमें ल्यूमन होते हैं। एक ल्यूमन में जो है कार्डियक स्फिंक्टर का बैलून जो है वो वहां पे इन्फ्लेट किया जाता है, दूसरा इसोफेजियल बैलून होता है, और तीसरा जो होता है वो स्टोमक के जो कंटेंट है उनको सक्शन करने के पॉइंट ऑफ व्यू में काम में लेते हैं। तो ये थ्री जो है बैलून, थ्री जो है ल्यूमन वाला ट्यूब देखने को मिलता है। तो यहाँ पे आंसर रहेगा डी, ए बी और सी जो है वो गलत है। नेक्स्ट है about 30 minutes after a Sengstaken Blakemore tube is inserted. Sengstaken Blakemore tube को इंसर्ट किए हुए 30 मिनट ही हुए थे कि नर्स ने ऑब्जर्व किया कि जो क्लाइंट है वो उसको डिफिकल्टी हो रही है ब्रीदिंग के अंदर। तो फर्स्ट एक्शन क्या रहेगा आपका, है ना, जब आपने ट्यूब लगाई 30 मिनट बाद में मरीज को जो है रेस्पिरेटरी डिफिकल्टी हो रही है, ब्रीदिंग डिफिकल्टी हो रही है, तो पहला एक्शन आपका क्या होना चाहिए, ये क्वेश्चन ने पूछा है। फर्स्ट ऑप्शन है आप रिमूव कर देंगे ट्यूब को, ट्यूब को रिमूव कर देंगे। दूसरा ऑप्शन है आप डिफ्लेट कर देंगे इसोफेजियल पोर्शन को ट्यूब के। तीसरा यहाँ पे डिटरमाइन करेंगे कि the tube जो है वो ऑब्स्ट्रक्शन कर रही है एयरवे में। और चौथा है हम ऑक्सीजन के फ्लो रेट को इंक्रीज करेंगे। तो देखिएगा जब भी मरीज को रेस्पिरेटरी डिफिकल्टी हो रही है तो पहले असेसमेंट करना होता है, फिर इंटरवेंशन काम में लेना होता है। अब आप जवाब दीजिए इसका। इस ऑप्शन के अंदर तीन इंटरवेंशन है, एक असेसमेंट है। Which is the assessment? Very good, maximum people right है। सी यहाँ पे करेक्ट आंसर है। एकमात्र असेसमेंट है कि पहले ये डिटरमाइन करे कि ट्यूब ही ऑब्स्ट्रक्शन कर रही है एयर में, और अगर ये कंफर्म हो जाए कि ट्यूब ही ने एयरवे को ऑब्स्ट्रक्शन किया है तो उस कंडीशन में डिफ्लेट करने को हमारे पास में टाइम नहीं है, बिना डिफ्लेट किए हुए ट्यूब रिमूव नहीं हो सकती। तो हम क्या करते हैं, बेड साइड के ऊपर एक, अ, सीजर रखते हैं और सीधा जो है ल्यूमन को बाहर से काट देते हैं, है ना, कट कर देते हैं सीजर से। तो अगर ये डिटरमाइन हो गया कि ट्यूब ने ही ऑब्स्ट्रक्शन किया है तो तुरंत ट्यूब को क्या कर दो, कट कर दो with the help of scissor, जो कि ऑप्शन में नहीं है। ऑक्सीजन के फ्लो रेट को बढ़ाने से कोई फायदा नहीं है, तो रिमूव नहीं करना है, डिफ्लेट नहीं करना है, ऑक्सीजन के फ्लो को नहीं करना है, पहले तो ये डिसाइड करना है कि इसकी वजह से ही है, और अगला एक्शन रहेगा सीजर से उसको ट्यूब को काट दिया जाए, कट कर दिया जाए। तो यहाँ पे आंसर रहेगा सी। नेक्स्ट है identify the image which is given below, और जिस ट्यूब की हम बात कर रहे हैं ये वही ट्यूब है, this is the image, and ये इमेज किसकी है, सेंगस्टेकन ब्लैकमोरे ट्यूब की। हमने बोला इसमें कितने ल्यूमन होते हैं, तीन ल्यूमन है, आप यहाँ देख सकते हैं तीन ल्यूमन है। एक ल्यूमन जो होता है वो क्या करता है, वो गैस्ट्रिक बैलून के लिए है, ये गैस्ट्रिक बैलून है। दूसरा ल्यूमन जो है वो किसके लिए है, ये इसोफेजियल बैलून के लिए है, ये दूसरा ल्यूमन इसोफेजियल बैलून का है। और तीसरा जो होता है वो ल्यूमन जो है वो गैस्ट्रिक कंटेंट को एस्पिरेशन के पॉइंट ऑफ व्यू में काम में लिया जाता है। तो ये जो तीसरा ल्यूमन है ये गैस्ट्रिक कंटेंट का एस्पिरेशन करता है। एक ल्यूमन जो होता है वो इसोफेजियल बैलून है और एक ल्यूमन जो होता है वो गैस्ट्रिक बैलून के रूप में काम में लिया जाता है। ट्यूब का नाम है सेंगस्टेकन ब्लैकमोरे ट्यूब। नेक्स्ट है the physician ordered oral neomycin. एक पेशेंट है जिसको कौन सा क्या दिया है, ओरल नियोमाइसिन वहां पे ऑर्डर किया है फिजिशियन ने, और साथ में उसको नियोमाइसिन का एनिमा भी दिया जा रहा है। क्लाइंट जो है वो किसका है, सिरोसिस का है, उसको ओरल और एनिमा फॉर्म में नियोमाइसिन दवाई दी जा रही है। क्या पर्पज है इस थेरेपी का, नियोमाइसिन थेरेपी का पर्पज यहाँ पे पूछा हुआ है। फर्स्ट ऑप्शन बोला जा रहा है कि नियोमाइसिन जो है एब्डोमिनल प्रेशर को रिड्यूस करता है। दूसरा ऑप्शन है नियोमाइसिन जो है वो स्ट्रेनिंग को प्रिवेंट करता है डिफिकेशन के प्रोसेस के दौरान। तीसरा ऑप्शन यहाँ पे दिया जा रहा है कि नियोमाइसिन जो है वो अमोनिया के फॉर्मेशन को ब्लॉक करता है, अमोनिया का फॉर्मेशन नहीं होने देता है। अगला ऑप्शन है कि नियोमाइसिन जो है वो रिड्यूस करता है ब्लीडिंग को इंटेस्टाइन के अंदर। क्या काम है ओरल नियोमाइसिन का? For your kind information, oral neomycin जो है एक एंटी माइक्रोबियल एजेंट है। एंटी माइक्रोबियल एजेंट वो एजेंट जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म को क्या करता है, किल करता है, उसको एंटी माइक्रोबियल एजेंट कहते हैं। और नियोमाइसिन एक एंटी माइक्रोबियल एजेंट है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म को किल करने के लिए काम में आता है। तो यहाँ पे सिरोसिस ऑफ लीवर के मरीज के अंदर देखिएगा, मरीज जब भी प्रोटीन लेता है तो हमारे इंटेस्टाइन के अंदर जो हेल्दी बैक्टीरिया होते हैं वो उस प्रोटीन को मेटाबोलाइज करके अमोनिया में कन्वर्ट करते हैं। वो अमोनिया जो है लीवर को जाती है, लीवर उस अमोनिया को काम में लेके यूरिया साइकिल चलाता है और उस अमोनिया को यूरिया में कन्वर्ट करता है और यूरिया बॉडी से एक्सक्रीट आउट होता है। अब क्या हुआ है, जैसे ही हम प्रोटीन इंटेक करते हैं लीवर उसको अमोनिया में कन्वर्ट करता है, लेकिन लीवर सॉरी इंटेस्टाइन में बैक्टीरियल फ्लोरा उसको अमोनिया में कन्वर्ट करता है और अमोनिया जब लीवर को जाती है तो लीवर सिरोसिस होने की वजह से यूरिया साइकिल वहां पे नहीं चलता है और अमोनिया का लेवल ब्लड में बढ़ जाता है। और अमोनिया का लेवल जब ब्लड में बढ़ जाएगा तो अमोनिया जो है वो हेपेटिक एनकेफेलोपैथी करती है, ब्रेन को जाके अफेक्ट करती है। उसको प्रिवेंट करने के लिए, अमोनिया को बढ़ने से रोकने के लिए हम बैक्टीरियल फ्लोरा को, बैक्टीरिया जो कि इंटेस्टाइन में पाए जाते हैं इंटेस्टाइनल फ्लोरा, उनको हम खत्म करने का काम करते हैं। और ये काम करने की वाली ड्रग है नियोमाइसिन। जो नियोमाइसिन इंटेस्टाइनल फ्लोरा को डिस्ट्रॉय करती है, जिससे अमोनिया का फॉर्मेशन क्या हो जाता है, ब्लॉक। तो सी यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर है। यहाँ पे आंसर क्या रहेगा, सी। अमोनिया को क्या कर दिया है, ब्लॉक। एब्डोमिनल प्रेशर को रिड्यूस नहीं करता एंटीबायोटिक, डिफिकेशन में स्ट्रेनिंग को प्रिवेंट नहीं करता है एंटीबायोटिक, और ब्लीडिंग इंटेस्टाइन में रिड्यूस नहीं करता है एंटीबायोटिक। इसलिए ए, बी और डी जो है वो गलत है, सी बिल्कुल करेक्ट आंसर है, it block ammonia formation. Next है, a nurse is monitor a client with cirrhosis for the development of a hepatic encephalopathy. Cirrhosis का मरीज है, हेपेटिक एनकेफेलोपैथी डेवलप होने को मॉनिटर कर रहे हैं। क्या क्लिनिकल साइन इंडिकेट करता है कि मरीज में हेपेटिक एनकेफेलोपैथी डेवलप हो रही है, है ना? Which clinical sign indicated hepatic encephalopathy is developing, ऐसा क्या साइन आया? पहला है decrease mental status, mental status कम कम हो जाना, एलिवेटेड ब्लड प्रेशर का बढ़ जाना, डिक्रीज यूरिन आउटपुट का कम हो जाना, और लेबर्ड रेस्पिरेशन, रेस्पिरेशन में प्रॉब्लम होना। हेपेटिक एनकेफेलोपैथी का साइन क्या?
क्या साइन है जो हिपैटिक एनकेफेलोपैथी के बारे में बता रहा है? देखिएगा। हाँ very good very good. Maximum people says D जो कि गलत आंसर है, और कुछ लोगों ने बोला ए जो कि सही आंसर है, डिक्रीज मेंटल स्टेटस। देखिएगा, हिपेटिक मतलब liver, encephalo word for brain, pathy मतलब पैरालिसिस। तो ब्रेन जब अफेक्ट हो जाता है लीवर से, तो ब्रेन जब भी अफेक्ट होता है उस कंडीशन के अंदर सबसे पहले अल्टर्ड होता है लेवल ऑफ कॉन्शियसनेस। ब्रेन जब भी प्रॉब्लम होता है लेवल ऑफ कॉन्शियसनेस जो है अल्टर्ड हो जाता है, डिक्रीज हो जाता है, और जब कॉन्शियसनेस गड़बड़ाएगी तो मेंटल स्टेटस जो है वो डिक्रीज हो जाएगा। तो सबसे पहला इंपॉर्टेंट चीज ये होती है कि लेवल ऑफ कॉन्शियसनेस अल्टर्ड होने की वजह से मेंटल स्टेटस जो है मरीज का डिक्रीज हो जाता है, और ये इंडिकेट करता है मरीज को हिपैटिक एनकेफेलोपैथी हो गया है। ब्लड प्रेशर जो है वो हिपैटिक एनकेफेलोपैथी में नहीं बढ़ता है, यूरिन आउटपुट कम नहीं होता है, और रेस्पिरेशन का संबंध हिपैटिक एनकेफेलोपैथी से नहीं है, इसलिए बी सी डी यहाँ पे गलत है। हिपैटिक एनकेफेलोपैथी वाली कंडीशन में सबसे पहले मेंटल स्टेटस जो है वो अल्टर्ड होगा और मरीज जो है वो टाइम, प्लेस और पर्सन के प्रति ओरिएंट नहीं रह पाएगा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है, इसलिए यहाँ पे आंसर क्या रहेगा, ए। नेक्स्ट है क्लाइंट्स सीरम अमोनिया लेवल, मरीज का सीरम अमोनिया लेवल जो है वो एलिवेटेड हो गया है। फिजिशियन ने प्रिस्क्राइब किया एक ऑर्डर कि 30 एमएल मरीज को क्या दे दो, लैक्टुलोज। फिजिशियन ने एक ऑर्डर प्रिस्क्राइब किया कि उस मरीज को 30 एमएल क्या दे दो, लैक्टुलोज। जब मरीज को 30 एमएल लैक्टुलोज दिया है, उस दवाई का साइड इफेक्ट यहाँ पे पूछा है कि उस ड्रग का साइड इफेक्ट क्या एक्सपेक्ट करते हैं आप, आप क्या सोचते हैं कि उस दवाई का साइड इफेक्ट वहां पे क्या रहेगा। पहला ऑप्शन है कि दवाई यूरिन आउटपुट को बढ़ा देगी, दूसरा ऑप्शन है दवाई जो है वो लेवल ऑफ कॉन्शियसनेस को इंप्रूव कर देगी, तीसरा है दवाई जो है वो बॉल मूवमेंट को इंक्रीज कर देगी, और चौथा है नोजिया एंड वॉमिटिंग करेगी दवाई। देखिएगा which is the correct one, A, B, C और डी। What is the, आपको सिंपली लैक्टुलोज का इफेक्ट देखना है। लैक्टुलोज किसी को देते हैं तो क्या साइड इफेक्ट आप वहां पे एक्सपेक्ट करते हैं, लैक्टुलोज के साइड इफेक्ट क्या है। Very good, maximum people says it's C, that is increase bowel movement. ये बिल्कुल सही आंसर है, सी यहाँ पे आंसर बनेगा। बोवल मूवमेंट जो है वो क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। देखिएगा लैक्टुलोज दवाई जो होती है वो बोवल मूवमेंट को बढ़ाने का काम करती है, है ना। लैक्टुलोज दवाई से कभी भी यूरिन आउटपुट नहीं बढ़ता है, यूरिन आउटपुट को बढ़ाती है डायूरेटिक, डायूरेटिक दवाई, लैक्टुलोज डायूरेटिक नहीं है। और लैक्टुलोज दवाई से इंप्रूव लेवल ऑफ कॉन्शियसनेस नहीं होता है, हालांकि डायरेक्ट ये, अ, जो है लैक्टुलोज का इफेक्ट जो है ये नहीं है। जब लैक्टुलोज हम देंगे तो बाउल मूवमेंट ज्यादा होगा, बाउल मूवमेंट ज्यादा होएगा तो प्रोटीन जो है वो और जो बैक्टीरियल फ्लोरा है या जो अमोनिया जो बन रही है इंटेस्टाइन में, वो अमोनिया बॉडी से एक्सक्रीट आउट हो जाएगी, विद स्टूल और विद फीकल मैटर, तो अमोनिया का बॉडी में लेवल कम होगा। जब अमोनिया बॉडी में कम होएगी तो अल्टीमेटली जाके जो है मरीज जो है हेपेटिक एनकेफेलोपैथी का उसमें लेवल ऑफ कॉन्शियसनेस जो है वो इंप्रूव होने लगेगा। लेकिन ये लैक्टुलोज का साइड इफेक्ट नहीं है, ये लेटर ऑन इफेक्ट होता है और मरीज ठीक होता है, वो इफेक्ट है। लैक्टुलोज का तो सीधा साइड इफेक्ट है कि बॉल मूवमेंट ज्यादा होते हैं, है ना। लैक्टुलोज जिसको भी देते हैं उसको बॉल मूवमेंट जो है नॉर्मल नंबर से ज्यादा, जैसे दिन में एक या दो बार हो उसको जो है पांच छह सात बार इस तरीके से नंबर में वो ज्यादा होते हैं। नोजिया एंड वॉमिटिंग जो है वो जब जो है लैक्टुलोज के साइड इफेक्ट में डायरेक्टली नहीं आते हैं। तो यहाँ पे आंसर रहेगा सी, ए बी डी जो है वो गलत जवाब है। तो ये लैक्टुलोज का साइड इफेक्ट हम बोल सकते हैं कि ये बॉल मूवमेंट को इंक्रीज करता है। तो आज के लिए बस इतना ही। इसी तरीके के मजेदार वीडियो को सुनने के लिए जुड़े हुए रहिए मेरे यूट्यूब चैनल से। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें और मैक्सिमम लोगों तक इस वीडियो और इस चैनल को पहुंचाने की कोशिश करें, जिससे जो है कई सारे लोग जो है उसका हम मदद कर सके इनडायरेक्टली। और अगर हमने इस तरीके से मदद किया तो विश्वास रखिएगा कि वो ऊपर वाला एक दिन आपकी भी जरूर मदद करता है और किसी की खुशी का कारण जरूर बने। करके देखिएगा, अच्छा लगता है। धन्यवाद।